हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो सब लोग? अच्छे से पढ़ रहे हो ना मन लगा के? क्योंकि ये टाइम ऐसा ही है, आप लोगों को पढ़ना चाहिए, खेलना भी चाहिए, सब कुछ करना चाहिए, लेकिन पढ़ाई के साथ में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। तो चलो इधर उधर की बात ना करके सीधे अपने टॉपिक पे आते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि LATENT HEAT क्या होती है। आप सोचोगे सर लेटेंट वर्ड का सबसे पहले मतलब बता दो, तो लेटेंट वर्ड का मतलब होता है छिपा हुआ। तो सर छिपी हुई हीट, सर ये कौन सी तरह की हीट होती है? तो बताते हैं, वीडियो को स्टार्ट से लेके लास्ट तक पूरा देखिएगा। LATENT HEAT, देखो अगर हमें किसी भी एक स्टेट ऑफ मैटर को, जैसे सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है, किसी दूसरी स्टेट ऑफ मैटर में चेंज करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, एनर्जी का एक्सचेंज करना ही पड़ेगा। जैसे मुझे किसी सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो हीट क्या करनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी। या फिर लिक्विड को वेपर में चेंज करना है तब भी मुझे क्या करना पड़ेगा, लिक्विड को हीट देनी पड़ेगी। तो एक स्टेट ऑफ मैटर को, चाहे वो सॉलिड हो चाहे वो लिक्विड हो, दूसरी स्टेट ऑफ मैटर में चेंज करने के लिए, ध्यान से सुनिए, एक स्टेट ऑफ मैटर को दूसरी स्टेट ऑफ मैटर में चेंज करने के लिए जो हीट रिक्वायर्ड होती है उस हीट को ही हम कहते हैं LATENT HEAT, राइट। लेकिन एक स्टेट, ये बात समझ गए, the heat required to convert one state of matter into another state, ऐसे आप डेफिनेशन भी राइट कर सकते हो। लेकिन जब हम किसी एक स्टेट ऑफ मैटर को दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में बदलते हैं, उस टाइम जो टेम्परेचर होता है वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, टेम्परेचर कम या ज्यादा नहीं होता है। सर ऐसा कैसे होगा? अगर हम किसी चीज को हीट प्रोवाइड करा रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ेगा ना। तो सबसे पहले तो डेफिनेशन को ध्यान रखिए, the heat required to change the state of a substance without changing the temperature, temperature को बिना चेंज किए हुए। है सर ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो ऐसा पॉसिबल है, हम आपको बताते हैं। इसके लिए आप एक डायग्राम देख रहे हो स्टूडेंट, आप लोगों के सामने आ रहा है। इसमें क्या किया जा रहा है, हम वाटर को बॉईल कर रहे हैं। देखो वाटर का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है, जैसे अभी आप टेम्परेचर ज्यादा है तो हो सकता है वाटर का टेम्परेचर 10 डिग्री हो या 12 डिग्री हो या 5 डिग्री हो, ठंडा कर लोगे तो और कम रहेगा टेम्परेचर। लेकिन आप गर्म करते हुए चाहोगे तो क्या होगा, वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज होगा। मान लो अभी वाटर का टेम्परेचर, एक गिलास में आपने पानी लिया और उसका टेम्परेचर है 10 डिग्री सेल्सियस। जैसे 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 आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे, मतलब उसको गर्म करोगे तो 10 से 20 होगा, 20 से 30 होगा, 30 से 40 होगा, 40 से 50, 60, 70, 80, 90, 100। वाटर का टेम्परेचर कहाँ तक पहुंच जाएगा, 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। लेकिन आप फिर भी उसे गर्म कर रहे हो तो क्या लगता है कि क्या टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा? सोचो, आप 100 डिग्री सेल्सियस तक आपने पानी को गर्म कर लिया, उसके बाद भी गर्म कर रहे हो, तो क्या टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाएगा? तो माय डियर स्टूडेंट, आप कितना भी गर्म करते रहना, टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा। है सर ऐसा कैसे पॉसिबल है? हम तो गर्म कर रहे हैं, और टेम्परेचर आप कह रहे हो 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा, आप देख भी सकते हो थर्मोमीटर वगैरह सब कुछ लगा हुआ है इसमें टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। आप जब वाटर बॉईल हो रहा होगा तो वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? आखिर हम जो हीट प्रोवाइड करा रहे हैं तो सर वो कहाँ चली गई? हीट तो बेकार हो गई ना हमारी। हम हीट तो हम हीट प्रोवाइड करा रहे हैं नीचे से, बर्नर हमने लगा रखा है, टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा है, तो हीट कहाँ चली गई? हीट छिप गई ना, हिडन हो गई। इसी हीट को हम क्या कहते हैं? Latent heat. अब हमारे पास में क्वेश्चन है कि सर वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर आखिर क्यों नहीं जा रहा है, व्हाट इज द रीजन? तो माय डियर स्टूडेंट, मैं बताता हूं आप लोगों को कि वाटर का टेम्परेचर जब आप गर्म करोगे तो धीरे धीरे बढ़ेगा, 10 से 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, लेकिन 100 डिग्री सेल्सियस के बाद में टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा। इसका रीजन ये है कि जैसे ही वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होता है तब वाटर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच का जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है वो क्या होने लगता है, ओवरकम होने लगता है, खत्म होने लगता है और वाटर वेपर में कन्वर्ट होने लगता है। 100 डिग्री सेल्सियस से नीचे वाटर वेपर में कन्वर्ट नहीं होता है, वाटर का सिर्फ टेम्परेचर बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। लेकिन जब वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच जाता है तो वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच का जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, जैसे हम दिखा भी सकते हैं, जैसे ये वाटर है, अभी जब वाटर नॉर्मल टेम्परेचर पर है, ये वाटर के मॉलिक्यूल हमने दिखाए, अगर वाटर नॉर्मल टेम्परेचर पर है तो इनके बीच में क्या होता है, ये फोर्स होता है अट्रैक्शन का, राइट। जब आप वाटर को गर्म कर रहे हो तो पानी, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पहुंचेगा तो ये फोर्स क्या होने लगेगा, खत्म होने लगेगा, ओवरकम होने लगेगा, जिसकी वजह से पार्टिकल दूर दूर भागेंगे, क्योंकि फोर्स की वजह से पार्टिकल पास पास है। जब फोर्स ही खत्म हो जाएगा तो पार्टिकल क्या होंगे, दूर दूर जाएंगे, और दूर दूर जाएंगे तो वाटर किसमें कन्वर्ट होगा, वेपर में कन्वर्ट होगा। इसीलिए टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा है। मतलब जो हीट आप प्रोवाइड कर रहे हो वो कहाँ जा रही है, जो आप हीट प्रोवाइड करा रहे हो 100 डिग्री सेल्सियस के बाद में वो कहाँ जा रही है सर? वो जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में, उसको ओवरकम करने में जा रही है। इसीलिए वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा, चाहे आप कितना भी गर्म करते रहिए। लेकिन जो वेपर है, राइट, अगर जो वाटर है वेपर में कन्वर्ट हो गया है तो वेपर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से कितना भी ऊपर हो सकता है, ये 250, 300 कितना भी हो सकता है, लेकिन वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से कभी भी ऊपर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? हीट कहाँ जा रही है? The heat is used to overcome the force of attraction between the particles of water. Water के पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स है उसको खत्म करने में जा रही है, हीट छिप गई है, हिडन हो गई है, इसीलिए इस हीट को हम क्या कहते हैं, Latent heat. यहां पर हम क्या कर रहे हैं, लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं, इसलिए इस हीट को हम बोलते हैं Latent heat of vaporisation. क्या बोलते हैं? Latent heat of vaporisation. Latent heat का मतलब ध्यान रखना, स्टेट को चेंज करने में जो हीट जरूरत होती है। तो देखो यहाँ पे लिक्विड से वेपर बन रही है ना, स्टेट बदल रही है, यहाँ पर लिक्विड है, ऊपर वेपर है। और Latent heat of vaporisation को आप डिफाइन भी कर सकते हो कि सर एक किलो लिक्विड को वेपर में चेंज करने के लिए जितनी भी हीट की जरूरत है उस हीट को ही हम बोलते हैं latent heat of vaporisation. Okay, and you can write the heat required to convert 1 kilogram of liquid into vapour without changing the temperature is called latent heat of vaporization. क्यों? विदाउट चेंजिंग द टेम्परेचर की बात समझ गए ना, टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। वाटर का टेम्परेचर अगर जब आप बॉईल कर रहे हो तो 100 डिग्री सेल्सियस होता है, वो 100 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा, 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि जो हीट है वो वाटर के मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको ओवरकम करने में चली जाती है। तो ये बात हो गई LATENT HEAT of vaporisation की। जो वाटर की LATENT HEAT of vaporisation होती है स्टूडेंट, वो होती है 22.5 into ten to the power 5 joule per kilogram. इसको जूल पढ़ते हैं, जूल ही नहीं पढ़ते, ध्यान रखना। क्या बोलते हैं इसको? जूल पर किलोग्राम। जूल क्या होता है? जूल एनर्जी की यूनिट होती है। मैंने आपको फिजिक्स में बताया हुआ है, हर फिजिकल क्वांटिटी की एक यूनिट होती है। ऐसे ही जूल किसकी यूनिट होती है? जूल एनर्जी की यूनिट होती है। मतलब क्या है कि 1 किलो वाटर को किसमें बदलना है हमको? वेपर में बदलना है। तो क्या करना पड़ेगा? हीट देनी पड़ेगी ना। 1 किलो वाटर को वेपर में बदलना है तो हीट देनी पड़ेगी। कितनी हीट देनी पड़ेगी? इतनी, 22.5 into ten to the power 5। Okay, हम लिख भी सकते हैं the heat required to convert 1 kilogram of water into vapour is 22.5 into ten to the power 5 joule पर।
Latent heat of kilogram.
Vaporisation के ऊपर स्टूडेंट एक दो क्वेश्चन भी हम आप लोगों को बताते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कुछ अच्छे अच्छे से फूड होते हैं, जैसे मोमोज है, इडली है, इनको हम बनाने के लिए क्या यूज करते हैं? स्टीम का यूज करते हैं। पता है ना आप लोगों को? अगर नहीं पता है तो देखो अपने घर में, अपने आस पड़ोस में, बाजार में जाके देखो मोमोज, हाँ कितना डिलीशियस, देखो मुंह में पानी आ गया हमारे। लेकिन आप पानी मत लाना मुंह में अपने में, क्योंकि इस टाइम पढ़ना है, खाना पढ़ने के बाद मिलेगा आप लोगों को। तो जब हम इन सारी चीज़ों को बनाते हैं तो क्या यूज करते हैं? देखो जब हम गर्म कर रहे हैं तो पानी का भी टेम्परेचर कितना है? 100 डिग्री सेल्सियस है, और वेपर का भी टेम्परेचर कितना है? 100 डिग्री सेल्सियस है। बॉईल करते टाइम, राइट, बॉईल करते टाइम पानी भी 100 डिग्री सेल्सियस में है और वेपर भी 100 डिग्री सेल्सियस में। जरा मुझे बताओ कौन ज़्यादा यूजफुल होता है? वेपर ज़्यादा यूजफुल होती है कुकिंग के लिए या फिर वाटर ज़्यादा यूजफुल होता है? हम सब लोग जानते हैं सर, हम तो वेपर से पकाते हैं खाना। कभी भी मोमोज वगैरह या ढोकला वगैरह ऐसा बनाना होता है तो हम ऐसा नहीं करते कि मोमोज लिए और बॉइल्ड वाटर में डाल दिए और सर वो पक गए, ऐसा तो नहीं होता है। हम क्या करते हैं, स्टीम से पकाते हैं। तो यही क्वेश्चन है कि why steam is better than Water at 100 degree Celsius, 100 degree Celsius पर स्टीम वाटर से ज्यादा अच्छी क्यों है? या फिर इस क्वेश्चन को आप दूसरी तरह से ऐसे भी लिख सकते हो, which is more effective for heating, which is more effective for heating, water at 100 degree Celsius, vapour at 100 degree Celsius. 100 degree Celsius पर वाटर भी है, 100 डिग्री सेल्सियस पर वेपर भी है। हीटिंग पर्पस के लिए कौन ज्यादा इफेक्टिव होता है? तो आंसर हम जानते हैं सर, हीटिंग पर्पस के लिए vapour is more effective for heating purpose at 100 degree Celsius. Vapour ज्यादा इफेक्टिव होती है। लेकिन आप सोचोगे सर टेम्परेचर इसका भी 100 है, टेम्परेचर इसका भी 100 है, तो फिर वेपर पे ही हम क्यों पकाते हैं खाना? Why vapour is more effective than water at 100 degree Celsius? तो रीजन है Latent heat of vaporisation, कि Latent heat of vaporisation की वजह से जो हम हीट प्रोवाइड करा रहे हैं 100 डिग्री सेल्सियस पर, वो इनडायरेक्टली किसमें जा रही है? वो वेपर में ही तो जा रही है। इसका तो टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा है, इसके तो फोर्स के इन टर्म जो मॉलिक्यूलर फोर्स है वो खत्म होता जा रहा है और वेपर में कन्वर्ट होती जा रही है, तो इनडायरेक्टली हीट कहाँ पहुंच रही है? वेपर में पहुंच रही है। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि vapour is more effective for heating purpose at 100 degree Celsius because vapour have more energy due to latent heat of vaporization, क्योंकि वेपर में ज्यादा एनर्जी होती है because of latent heat of vaporization. एक तो क्वेश्चन ये हुआ। एक और क्वेश्चन है मेरे पास में स्टूडेंट कि which cause severe burn, water at 100 degree Celsius और vapour at 100 degree Celsius. कहने का मतलब क्या है कि अगर 100 डिग्री सेल्सियस पर वाटर है और 100 डिग्री सेल्सियस पर वेपर है तो कौन ज्यादा जलाएगा? आप गर्म पानी में पानी बॉयल हो रहा हो उसमें अपनी फिंगर डाल के ऐसे निकालो, और पानी बॉयल हो रहा हो, वेपर निकल रही हो उसमें तेज तेज, और वेपर में हाथ रख के देखो तो किस पे ज्यादा आप लोगों का हाथ जल जाएगा। करके मत देखना, ऐसा बस बता रहा हूं मैं आप लोगों को। तो student vapour is more dangerous than water at 100 degree Celsius. Vapour ज्यादा डेंजर होगी, वेपर से आपका बर्निंग जो होगी वो ज्यादा होगी, इसीलिए तो हम वेपर को यूज करते हैं कुकिंग में। तो वही फिर से आंसर है कि sir vapour have more energy due to latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization की वजह से वेपर में क्या होता है, ज्यादा एनर्जी होती है। टेम्परेचर दोनों का जरूर सेम है, वेपर का भी टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, वाटर का भी टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, लेकिन वेपर में एनर्जी ज्यादा होती है। किसकी वजह से? Due to latent heat of vaporization.
बच्चों जिस तरह से की वजह
Latent heat of vaporization होता है उसी तरह से Latent heat of fusion भी होता है। सर आप सोचोगे फ्यूजन क्या होता है स्टूडेंट, तो हम बताते हैं कि फ्यूजन क्या होता है। सॉलिड को जब हम लिक्विड में बदलते हैं तो उस प्रोसेस को हम मेल्टिंग बोलते हैं, इसी प्रोसेस को हम फ्यूजन भी बोलते हैं कि एक किलो सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए जितनी हीट हमको देनी पड़ेगी उस हीट को ही हम कहते हैं Latent heat of fusion. क्या बोलते हैं? Latent heat of fusion. इस तरह से आप अपने स्क्रीन पर एक डायग्राम देख रहे हो, इसमें क्या है कि हम आइस को गर्म कर रहे हैं। आइस क्या होती है? सॉलिड होती है, सब लोग जानते हो, नहीं देखी है तो देख लेना अपने घर में ठंडी ठंडी कूल कूल आइस होती है। आइस को जब हम गर्म करते हैं, आइस का टेम्परेचर कितना होता है? आइस का टेम्परेचर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, राइट। जब हम आइस को गर्म कर रहे हैं, नीचे से हीट भी दे रहे हैं, तो आप सोचोगे सर आइस को गर्म करेंगे तो आइस का टेम्परेचर इंक्रीज होना चाहिए, जीरो डिग्री सेल्सियस से वन होना चाहिए, टू होना चाहिए, थ्री होना चाहिए, फोर होना चाहिए, फाइव, टेन होना चाहिए। लेकिन मेरे प्यारे स्टूडेंट्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप आइस को कितना भी गर्म करते रहिए, थर्मोमीटर हमें लगाया हुआ है, आप आइस को कितना भी गर्म करते रहिए, आइस का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाएगा। है सर, ये तो सर बहुत गजब की बात हो गई, ऐसा कैसे हो गया कि आइस का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर क्यों नहीं जा रहा है? तो फिर से वही बात है, जीरो डिग्री सेल्सियस से क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि आइस क्या होता है, आइस भी तो वाटर ही होता है एक तरह से। आइस के जो मॉलिक्यूल्स हैं, पार्टिकल्स हैं, उनके बीच में क्या होगा? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा। क्या होगा? Intermolecular force. जब हम आइस को गर्म कर रहे हैं, मेल्ट कर रहे हैं, तो हीट कहाँ जा रही है? हीट ये जो सर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है इसको फिनिश करने में जा रही है, ओवरकम करने में जा रही है, इसीलिए। और आइस किसमें बदलती जाएगी? लिक्विड में गर्म बदलती जाएगी, राइट। आइस मेल्ट होती जाएगी, लिक्विड में बदलती जाएगी। तो हीट टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं कर रही है, हीट क्या कर रही है? Heat is used to overcome the intramolecular force between the particles of ice. That's why the temperature of ice is not increasing during the melting. लेकिन जब सारी आइस मेल्ट हो जाएगी, जितनी आपने आइस ले रखी है डायग्राम में, सारी आइस मेल्ट हो जाएगी, तब क्या होगा सर? तब हम गर्म कर रहे हैं तो क्या सर तब भी टेम्परेचर बढ़ेगा? तो यस माय डियर स्टूडेंट, जब सारी की सारी आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर भी आप उसको गर्म कर रहे हो तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा, डेफिनेटली होगा। तो आप लिख भी सकते हो कि the heat required to convert one kilogram of solid into liquid without changing the temperature is called latent heat of fusion. देखो दोनों चीजें एक ही हैं। Latent heat की डेफिनेशन याद हो गई तो LATENT HEAT of vaporisation भी याद हो जाएगा, LATENT HEAT of fusion भी याद हो जाएगा। जैसे हमने LATENT HEAT में बताया था the heat required to change state of a substance without changing the temperature. अब स्टेट में हमने दो तरह की बता रहे हैं, एक तो LATENT HEAT of fusion और एक LATENT HEAT of vaporisation. Fusion मतलब मेल्टिंग, सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करना था। Heat required to convert one kilogram of solid into liquid without changing the temperature. Vaporisation मतलब लिक्विड को वेपर में बदलना, तो लिख दीजिए the heat required to convert one kilogram of liquid into vapour without changing the temperature is called latent heat of vaporisation. जो आइस की LATENT HEAT of fusion होती है स्टूडेंट, वो होती है three point three four into ten to the power five joule पर केजी। इसका मतलब हम बता चुके हैं जूल क्या होती है, एनर्जी की यूनिट होती है। मतलब क्या है कि एक किलो आइस को अगर आपको लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो उसको हीट देनी पड़ेगी ना, लेकिन कितनी हीट देनी पड़ेगी, 3.34 into ten to the power five joule. आप लिख भी सकते हो the heat required to convert 1 kilogram of ice into water without changing the temperature is 3.34 into ten to the power five joule. मतलब एक किलो आइस को पिघलाना है तो इतनी हीट आपको आइस को देनी ही पड़ेगी। अब इस पर बेस हम एक दो क्वेश्चन भी पूछते हैं आप लोगों से। आप बताइए कूलिंग पर्पस के लिए, मतलब जब हम आइस को मेल्ट कर रहे हैं तो आइस का टेम्परेचर कितना है, 0 डिग्री सेल्सियस, और आइस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वाटर का भी टेम्परेचर कितना रहेगा during the melting, fusion, fusion के टाइम में, ओके, दोनों का टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस है। लेकिन कूलिंग पर्पस के लिए कौन ज्यादा इफेक्टिव रहेगा, ice at 0 degree Celsius, water at 0 degree Celsius. सोच के बताओ, अगर हमको लस्सी बनानी है, हम कभी आपके यहाँ पे आएँगे गर्मियों में, तो आप हमें लस्सी वगैरह कुछ ऑफर करोगे ना, पूछोगे ना? हाँ हमें पता है नहीं पूछोगे, लेकिन चलो कोई बात नहीं है, कोई और आएगा, आप हमारे यहाँ पे आ गए तो हम तो आपसे पूछेंगे कि चलो लस्सी पियोगे, ठंडा पियोगे, गर्म पियोगे, ठंडा पियोगे तो हम लस्सी ला देंगे, गर्म पियोगे तो हम गर्म पानी ला देंगे, चाय ला देंगे, कुछ भी ला देंगे। मतलब कहने का ये है, खाली नहीं जाने देंगे आपको बस। तो जरा बताओ, कूलिंग पर्पस के लिए लस्सी बना रहे हैं तो लस्सी में आप आइस डालोगे 0 डिग्री सेल्सियस वाली या वाटर डालोगे 0 डिग्री सेल्सियस वाला? सोच के बताओ। तो आप सोचोगे सर हम तो आइस डालते हैं, कभी तो वाटर नहीं डालते। तो water is, sorry, ice is more effective for cooling purpose than water at 0 degree Celsius. Ice ज्यादा इफेक्टिव होती है कूलिंग के लिए then water at 0 degree Celsius. क्यों? क्यों? क्योंकि आइस में जो एनर्जी है, ध्यान दीजिएगा, आइस में जो एनर्जी है वो कम होती है, क्योंकि जो आप एनर्जी प्रोवाइड करा रहे हो, जो हीट प्रोवाइड करा रहे हो, वो इंटरमोलिकुलर फोर्स को ओवरकम करने के बाद में कहाँ जा रही है, वाटर में जा रही है। या फिर जब आप आइस को अपने हाथ पे रखते हो, देखो तो आपका हाथ कैसा होता है, ठंडा ठंडा हो जाता है। आइस का आपने एक क्यूब लिया, आइस क्यूब अपने हाथ पे रखा तो आपका हाथ कैसा होता है, ठंडा ठंडा होता है। कभी सोचा है कि कैसे ठंडा हो जाता है? सर और किसी चीज से तो ठंडा नहीं होता, आइस से ही क्यों ठंडा हो जाता है? तो हम बताते हैं, जैसे ही आप आइस को अपने हाथ पे रखते हो तो आइस क्या करती है, आपके हाथ में से एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है। कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करेगी? इतनी। अगर 1 किलो आइस आपने अपने हाथ पे रखी हुई है तो इतनी हीट को एब्जॉर्ब करेगी। जब आपके हाथ में से हीट निकल जाएगी तो आप सोच के बताओ आपका हाथ ठंडा होगा या गर्म होगा? भैया आपका हाथ ठंडा हो जाएगा, क्योंकि आपके हाथ में से एनर्जी निकल रही है, टेम्परेचर कम होगा। यही तो होता है कि जब हम आइस को किसी पानी में डालते हैं तो आइस क्या करती है, वाटर में से हीट को निकालती है। कितनी हीट निकालेगी? इतनी। 1 किलो आइस डाली है तब ध्यान रखना ये 1 किलो के लिए, कम डालोगे तो कम हीट रिक्वायर्ड होगी, कम हीट निकलेगी। आइस वाटर में डाला आपने तो आइस क्या करेगी, वाटर में से हीट को एब्जॉर्ब करेगी और मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी, फ्यूजन होगा। इसीलिए वाटर का टेम्परेचर कम हो जाता है, वाटर ठंडा हो जाता है। तो which is more effective for cooling, Water at 0 degree Celsius और ice at 0 degree Celsius? So answer है sir, ice is more effective for cooling purpose because ice have less energy due to latent heat of fusion. Ice में एनर्जी का अमाउंट कम होता है, इसीलिए आइस ज़्यादा इफेक्टिव होती है कूलिंग पर्पस के लिए। तो ये हुई बातें स्टूडेंट LATENT HEAT के बारे में कि LATENT HEAT क्या होती है। LATENT HEAT हमने दो तरह की बताई आपको, LATENT HEAT of fusion भी बताई और LATENT HEAT of vaporisation भी बताई।